सबसे पहले तो आप रिज़ल्ट देखिए। लास्ट वीक से मैं Skin care routine को Follow कर रही हूँ। सारी की सारी चीज़ें क्लिनजिंग, टोनिंग, सीरम, मॉइस्चराइज़र सब मैंने घर में मौजूद चीज़ों से खुद अपने हाथों से तैयार किया। एंड ट्रस्ट मी गाइस, इतना बढ़िया फ़ायदा मुझे मिला है। मेरे स्किन पे जो भी दाग धब्बे थे, पिंपल्स थे, सब गायब हो चुके हैं एंड स्किन इतनी ग्लो कर रही है, इतनी ब्राइटन हो गई है। तो क्या करना है, बिना वीडियो को स्किप किए सारे स्टेप्स को अच्छे से Follow कीजिएगा।
मी अगर आप भी वन वीक तक ये रूटीन Follow कर लेते हो ना, तो इस करवा चौथ पे और आने वाले जितने भी फेस्टिवल हैं या फिर शादी पार्टी आपको कहीं के लिए भी प्रिपेयर होना है ना, तो मैं बोल रही हूँ कि आप सबसे स्पेशल दिखने वाले हो। हमें भाई मेकअप करके स्किन को नहीं चमकाना है, नेचुरली ग्लो करनी चाहिए हमारी स्किन। तो ट्रस्ट मी बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है ये Skin care routine. एक बार आप एक हफ्ते के लिए इसे Follow करके देखिएगा किस तरह से क्या क्या करना है। हर एक चीज़ मैं आपके साथ यहाँ पे शेयर कर रही हूँ। और मज़े की बात यह है कि सारी की सारी चीज़ें होममेड है, मतलब हम अपने हाथों से सारी चीज़ें तैयार करेंगे। क्लिनजर से लेकर के टोनर से लेकर के मॉइस्चराइजिंग क्रीम तक हर एक चीज़ हमारे हाथों से तैयार होगी। तो किसी भी तरह का केमिकल यूज़ नहीं होने वाला है और एंड ट्रस्ट में आपकी स्किन बिल्कुल शीशे की तरह चमकने वाली है। तो क्या करना है, चलिए जल्दी से देखते हैं।
सबसे पहले तो हम चेहरे को अच्छे से क्लीन करेंगे। क्लीन करने के लिए आपको साबुन, फेस वॉश लगाने की ज़रूरत नहीं है, वो सब भी करेंगे, हम खुद अपने हाथों से तैयार करेंगे भाई। उससे पहले मैं क्या कर रही हूँ, गुलाब जल की मदद से अपने चेहरे को अच्छे से साफ़ कर रही हूँ ताकि स्किन के पोर्स की गंदगी अच्छे से निकल जाए। एंड गुलाब जल आपके चेहरे की पीएच लेवल को भी बैलेंस रखता है, मतलब नेक्स्ट जो भी आप करने वाले हो उसके लिए स्किन को तैयार कर देता है। चलिए अभी किचन में किचन में मौजूद बेसन का हम इस्तेमाल करेंगे। बेसन में सारे पोषक तत्व तो भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं, जैसे potassium, magnesium, vitamin B six, K, iron, calcium, sodium, fibre, मतलब गुणों से भरपूर है ये। अब इसके बाद मैं इसमें यूज़ कर रही हूँ दही। एक चम्मच दही का आपको लेना है और चुटकी भर हल्दी, मतलब वन फोर्थ टी स्पून के जितनी वाइल्ड टर्मरिक ली है, कस्तूरी हल्दी, क्योंकि ये प्योर फॉर्म होती है हल्दी की। एंड इसके बाद एक कैप्सूल ले रही हूँ विटामिन ई का। विटामिन ई मैं हर अपने स्टेप में Follow करने वाली हूँ। क्यों? क्योंकि विटामिन ई जो है ना, एंटीऑक्सीडेंट गुण इसमें पाए जाते हैं और नाम क्या, विटामिन ई, ब्यूटी विटामिन के नाम से ही ये जानी जाती है। और स्किन को ग्लोई बनाने के लिए, ब्राइटन बनाने के लिए, फेस के दाग धब्बों को दूर करने के लिए बहुत ही बेस्ट चॉइस है। मैं बहुत बार आपके साथ शेयर भी करती हूँ कि मैं विटामिन ई का बहुत इस्तेमाल करती हूँ। नतीजा कि स्किन अच्छे से ग्लो कर रही है, टाइट है और उम्र बेशक बढ़ती जा रही है लेकिन स्किन से उम्र का पता नहीं चलता है। तो सारी चीज़ों को अच्छी तरह से बीट कर लीजिए, मिक्स कर लीजिए बिल्कुल, ताकि सारी अच्छे से मिक्स हो जाएं। एंड आपका साबुन फेस वॉश यहाँ पे तैयार है। अब क्या करना है, आप चाहें तो स्पैचुला की मदद से, ब्रश की मदद से हमारा जो फेस पैक है ना, इतना बढ़िया थिक बन के रेडी हुआ है कि आप अपनी फिंगर की मदद से भी इसे ईजिली अपने चेहरे पे अप्लाई कर सकते हो। अच्छी तरह से फेस पे, नेक पे हम इसे अप्लाई कर लेंगे। भाई नेक को भी इग्नोर नहीं करना है, चेहरा ही चमकता रहे, नेक आपकी नहीं चमके तो ऐसा नहीं करना है। अब इसे सूखने दीजिए अगर आपके पास टाइम है तो। अगर टाइम नहीं है, सूखना नहीं देना है तो भी क्या करना है वो भी बताती हूँ। लेकिन अगर सुखा लेते हो आप तो क्या करना है, देखिए इस तरीके से आपको हल्के हाथों से रगड़ते हुए, बहुत ज़ोर से नहीं रगड़ना है, बिल्कुल हल्के हाथों से। इस तरह से क्या होगा कि आपके फेस पे जो अनवांटेड हेयर है ना वो भी झड़ते जाते हैं। ऐसा नहीं है कि एक ही बारी में सारे ही झड़ जाएंगे, लेकिन इनकी जड़ें जो बच जाएंगे ना, उनकी जड़ें कमज़ोर होती जाती हैं। तो जब भी आप इसे रेगुलर इस्तेमाल करते जाओगे तो एक टाइम आएगा कि आपके फेस से सारे अनवांटेड हेयर रिमूव हो जाएंगे। अब अगर आपके पास टाइम नहीं है, आपने फेस पैक लगाया, पाँच दस मिनट के लिए छोड़ा या फिर नहीं भी छोड़ा, तो क्या कीजिए, ऐसे फेस पे पहले पानी मार लीजिएगा। एंड जैसे हम साबुन या फिर फेस वॉश को यूज़ करते हैं ना, अपनी आंखों को भी सारे मतलब अच्छे से फेस पे जिस तरह से हम फेस वॉश को रगड़ते हैं उसी तरह से अपने चेहरे को वॉश कीजिए। एंड आप बोलोगे वाह, मतलब जैसे ही आप शीशे में देखोगे ना तो ये वर्ड तो आप ज़रूर बोलोगे, इंस्टेंट ब्राइटनिंग या फिर निखार जो आप चाहते हो ना वो आपको इंस्टेंटली दिखेगा अपनी स्किन में। पहली बारी में ही आपको डिफरेंस नज़र आएगा। अब रेगुलर आप यूज़ करते जाइए। अब इसके बाद क्या करना है, मैंने यहाँ पे गुलाब जल की मदद से चेहरे को अच्छे से टोन किया है। अगर आपके पास इस तरह से स्प्रे बॉटल नहीं भी होगी तो भी कॉटन की मदद से आप टैप टैप करते हुए लगाइएगा। अब हम चेहरे पे लगाएंगे सीरम, जिसे मैंने खुद बनाया है। कैसे बनाया है चलिए देखते हैं। तो यहाँ पर मैंने ले लिया है एलोवेरा जेल, एक चम्मच के लिए, एक वीक के लिए एक चम्मच काफ़ी रहेगा। एंड अब इसमें एक विटामिन ई का कैप्सूल ऐड करेंगे। जैसे मैंने आपको पहले ही बता दिया है कि विटामिन ई मैं अपने हर स्टेप्स में ऐड करने वाली हूँ और यही है जो आपकी स्किन को बिल्कुल बेदाग और निखरा बना देगी। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ थोड़ी सी ग्लिसरीन, इसमें हीलिंग प्रॉपर्टीज़ होती है। और अब हमारे इधर तो सर्दियाँ स्टार्ट हो गई हैं तो भाई चेहरे को एक्स्ट्रा मॉइस्चर की ज़रूरत पड़ेगी, मॉइस्चराइजेशन बहुत ज़रूरी है। एंड इसमें मैं गुलाब जल ऐड करूँगी। गुलाब जल हमारी स्किन की एक तो पीएच लेवल को भी बैलेंस रखता है, टोनिंग का काम करता है। और यहाँ पर जो सीरम है ना हमारा, तो उसकी कंसिस्टेंसी हमें थोड़ी सी मतलब लिक्विड ही चाहिए, बहुत ज़्यादा नहीं। जैसे मार्केट में आपके पास अगर सीरम होगा तो कुछ एक तो होते हैं बिल्कुल ही लिक्विड होते हैं, कुछ एक थोड़े से थिक होते हैं, तो उस तरह से थोड़ा सा थिक हमें चाहिए। तो यहाँ पर दो चम्मच गुलाब जल की ऐड करेंगे, अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और इसे आप किसी कंटेनर में स्टोर करके रख सकते हो, जैसे मैंने आपको पहले दिखाया था उस तरह से। अब भाई मुझे वेस्ट नहीं करना है तो जो थोड़ा बहुत कटोरी में बच गया था उसको मैंने अपने चेहरे पे लगाया। अच्छी तरह से मसाज करना है आपको थोड़ी सी देर के लिए, ताकि आपकी स्किन के अंदर तक जाए, आपकी स्किन में पेनिट्रेट हो और आपको बहुत बढ़िया रिजल्ट मिले।
तो थोड़ी सी देर के लिए मसाज ज़रूर कीजिएगा। मसाज करने के बाद आप इसी तरह से फिर इसे छोड़ दीजिएगा अपने चेहरे पे, ये खुद ब खुद आपकी स्किन में अब्जॉर्ब हो जाता है। इसके बाद एक और इंपॉर्टेंट काम हमें ज़रूर करना है, वो है मॉइस्चराइजेशन का। देखिए, जब भी आप कोई भी Skin care routine Follow करते हो तो क्लिनजिंग, टोनिंग, मॉइस्चराइजिंग बहुत ज़रूरी होती है। सीरम हम इग्नोर कर देते हैं, तो मैंने यहाँ पे बिल्कुल इग्नोर नहीं किया। अब इसके ऊपर ये आपको मॉइस्चराइजेशन की लेयर ज़रूर लगानी है। सीरम भी डीपली आपकी स्किन में जाएगा और जो मॉइस्चराइजेशन है वो भी आपकी स्किन को मिलेगा। मतलब इसमें भी बहुत सारी गुडनेस होगी। कैसे मैंने एलोवेरा जेल में विटामिन ई को ऐड किया है। एलोवेरा जेल में विटामिन ई ऐड करने से एलोवेरा जेल की जो गुणवत्ता है ना और भी ज़्यादा बढ़ जाती है, मतलब और भी ज़्यादा गुणकारी आपकी स्किन के लिए हो जाता है। और विटामिन ई तो ब्यूटी विटामिन के नाम से जानी जाती ही है, तो इसकी गुडनेस आपको मिलेगी। तो अच्छी तरह से आप अपने लिप्स पे, अपने आईब्रोज पे भी इसे आप मसाज कर सकते हो। अगर आपको फेशियल स्टेप्स आते हैं वो Follow कर सकते हो, नहीं भी आते हैं तो भी सर्कुलर मोशन में आप मसाज कीजिए। मसाज करने से आपकी स्किन टाइट बनती है। तो इस Skin care routine को आप मॉर्निंग में भी, इवनिंग में भी, जब भी आप चाहें आप Follow कर सकते हैं। और ये जो क्रीम मसाज है ना, इसे आप रात को सोने से पहले ज़रूर कीजिएगा। हफ्ता भर बहुत ही बढ़िया अनबिलीवेबल रिजल्ट आपके सामने होंगे।
जैसा कि अभी आपने देखा Skin care routine बहुत ही सिंपल है, सारी चीज़ों को हमने खुद प्रिपेयर किया है, किसी भी तरह का केमिकल यहाँ पे यूज़ नहीं हुआ है, तो हमारी स्किन को किसी भी तरह का नुकसान नहीं पहुँचने वाला है, अंदर से निखरने वाली है। ना सिर्फ आज ही, आप हर बार इस Skin care routine को Follow कर सकते हैं। एक वीक का चैलेंज मैं इसलिए आपको बताती हूँ ताकि आपको भी रिजल्ट देखने को मिले और आप इन चीज़ों को फील करें कि नहीं वाकई आप नेचुरली अपनी स्किन को कितना ग्लोई और ब्राइटन बना सकते हो। एंड, uh, फिर आप ये Skin care routine जो है ना रेगुलरली Follow कर सकते हैं ताकि आपकी स्किन बस सालों साल यूं ही यंग बनी रहे, जवान बनी रहे, आपको बुढ़ापा छू भी ना पाए। तो I hope video आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब बटन जरूर दबा दीजिएगा। इस तरह के और भी अच्छे अच्छे वीडियोस के लिए आज के लिए इतना ही। नमस्कार, thank you.